नमस्ते friends, welcome to Mumma's art room. आज इस वीडियो में मैं आपके साथ बाटी का आटा घर पर किस तरह से बनाते हैं वो बताने वाली हूँ। तो इसके लिए एक किलो गेहूँ, उसमें एक कप मक्का हमें ऐड करना है, एक बड़ा चम्मच धनिया सीड्स, एक बड़ा चम्मच सौंफ। ये मिक्स करके हमें इसे मोटा सा ऐसे पीस लेना है। तो दाल बनाने के लिए दाल हमें 10 मिनट तक भिगो के रखना है। उसके बाद हमें कद्दू लेके उसे छील कर उसके पीसेस हमें कट करके रख देना है। तो सब्जी बनाने के लिए friends हमें मिर्च, जिंजर, लहसुन और कोरिएंडर ये सब मिक्सी से ग्राइंड करके रख देना है। कुकर में दो बड़े चम्मच तेल डालकर उसमें हमें मोरी, जीरा और जो लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट बनाया था वो डालना है। अच्छे से मिला लेना है और उसमें पम्पकिन के पीसेस हमें डालने हैं। अच्छे से मिलाने के बाद हमें उसमें हल्दी पाउडर, गरम मसाला, हींग पाउडर डालकर अच्छे से मिला लेना है। थोड़ा सा पानी उसमें ऐड कर देना है। दो टेबल दो टीस्पून हमें नमक उसमें ऐड करके कुकर लगा लेना है। तो दाल बनाने के लिए friends कुकर में पानी गर्म करके भिगोई हुई दाल, हल्दी और हींग और एक टीस्पून तो घी डाल के कुकर की चार सीटी ले लेनी है। बाटी बनाने के लिए एक बाउल में चार कप बाटी का आटा, अजवाइन, तिली, सौंफ पाउडर, दो से तीन चम्मच नमक, हल्दी पाउडर, एक बड़ा चम्मच दही, दो बड़े चम्मच तेल और पिंच ऑफ सोडा हमें डाल के आटा गूँथ लेना है। आटा हमें ज़्यादा नरम या सख्त नहीं गूँथना है, मीडियम डो हमें बना लेना है। इसके बाद हमें इसमें तेल लगाकर 10 से 15 मिनट तक ढककर रख देना है। 15 मिनट बाद उसके बॉल साइज़ के गोले बनाकर उसको इस तरह से बीच में ऑयल लगा के बाटी उसकी बना लेनी है।
इस तरह से ये सारे बॉल्स हमें इस डो के बना लेने हैं। तो स्टीमर का जो बर्तन है उसमें ऑयल लगा के हमें सारे जो बाटी है वो उसमें बनाकर रख देनी है। इस तरह से हमारे जो सारे बाटी है वो बन के रेडी हो गई। बॉईल वाटर करके उस पर हमें स्टीम के लिए रख देना है। 10 से 15 मिनट तक वो स्टीम करना है। हमारी सब्जी भी रेडी हो गई है, उसे अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है और एक छोटे बर्तन में उसे निकाल लेना है। आप चाहे तो वैसे भी रख सकते हैं या फिर उसे स्मैश कर सकते हैं। दाल भी हमारी पक गई है। बीच में हमने बाटी जो है वो इस तरह से काट कर देख लेना है कि हमारी बाटी जो है वो अच्छे से पकी है या नहीं। एक कढ़ाई में 2 बड़े चम्मच तेल लेकर जीरा, मोहरी, लहसुन, हरी मिर्च, करी लीव्स, टमाटर डालकर मिक्स कर लेना है अच्छे से। उसमें दाल ऐड कर देनी है। 2 से 3 टेबल टीस्पून जो है वो साल्ट ऐड करके उसमें कोरिएंडर जो है वो डाल लेना है। बाटी हमारी पक चुकी थी तो उसे निकाल कर उसके स्लाइसेस करके गरम तेल में हमें उसे फ्राई कर लेना है। हल्का गुलाबी हो, रंग होने तक उसे अच्छे से फ्राई करना है। तो हमारी जो दाल बाटी की डिश है वो रेडी हो गई है। Thank you for watching my video.